हेलो एवरिवन फ्रेंस नमस्ते कैसे हूँ होब करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे फ्रेंस आज हम इस और गेंजा फैबरिक का बनाएंगे कुछ खास और सबको बहुत ही पसंद आने वाला है बहुत सिंपल है इजी से हम बनाएंगे देखिए यहां पर मैं फाइव यर ग í फिर आपना किया करेंगे इस तरह के से लिए है अगर आपको इस सरकल में बडा लंगा बनाना थे तो नीचे का जो हमने इस स्वांदी निचे ने जिस लगा कि largest ने पास इतब ही कपडा था न मैं एक सकट बहुत सी प्यारी बनाने वाली हूँ सब्र एतन। यह शीर ठाइ उस जगह पर इचलो nossos मांड़ा मुझा तो बड़ा हो जाएगा और आपस उचे से हम एसे होड़ रहेगे आपके पास एमरोडरी या मशीन है तो आप से कर सकते ही नहीं तो यह मалась होड़ा है और देखे मैंने इस सर्कल बड़े से सर्कल के नाप से एक अस्तर का सर्कल भी कट किया है क्योंकि मुझे यह स्कुर्ट खिला खिला रखना था आप देखना जाएंगे मैक्स में ट्रेंस में बड़े-बड़े मॉल में यह 400-500 की होगी और यह हम घर पे बहुत ही कम प्राइज तो फुमक ठुमक के चलती है कितनी प्यारी लगती है अब न यह अस्तर का भी नीचे से फॉल्ड कर लिया है उसके बाद हमें में जो और गेंजा फैब्रिक है उससे भी लेना है और दोनों सर्कल को जोड़ लेना है देखे यह फूल सर्कल मैंने मतलब स्कॉर्ट बनाई है तो अगर आपको फूल स्कॉर्ट मैं सर्कल नहीं कट हो रहाए तो दो हाफ हाफ सर्कल भी कट कर सकते हैं कम कपड़े में देखे दोनों को जोड़ लिया अब बारी आती है एलास्टिक की तो इलास्टिक के लिए हमने एउपर में नेफए का पार्ट होता है वो कैसे कट किय और एक्ष्ट्स जोड़ा जोडऻने ?क का मत एक्ष्ट्स का घृट इनल स्पफ़ले ? अब हमारा जो belt का part है उपर का उसे ऐसे fold करें और elastic के पास ही हमें stitch करना है elastic के उपर stitch नहीं करना है और elastic को खीचते हुए हमने देखे पूरे round में stitch की और एक center में stitch कर लीजेगा ताकि आपके elastic बिल्कुल भी fold नहीं हो जाएगी अब यह जो हमारा skirt है उसे इस तरीके से अंदर लेजिए और नीचे का और एलास्टिक वाला पाट पकड़ते हुए और खीचते हुए पूरी राण में स्टीज कर लीजिए तो यहां पर हमारी प्यारी से सुन्दर से skirt बनकर ready हो गई है और कितनी cute लग रही है तो आपको hope करती हूँ यह बहुत पसंद आई होगी और बहुत कम दाम में आप घर पे easily बना सकते हो तो चलिए ऐसे idea के शाथ हम मिलते हैं next वीडियो में बबाई जे बारत